हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Shankarnath education point पर। <coughs> दोस्तों, आप सभी के लिए एक बार फिर से लेकर आया हूँ H S C C T और एच टेट प्रैक्टिस सेट। जी हाँ दोस्तों, खास कर इन्हीं के लिए रहेगा, बाकी सभी एग्जाम्स के लिए आपके ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, क्योंकि दोस्तों जो एक टारगेट चला हुआ है हर रोज़ का प्रैक्टिस सेट आपका सी ई टी एग्ज़ाम और एच टेट एग्ज़ाम के लिए, उसमें हम कभी दस क्वेश्चन करते हैं, कभी पंद्रह बीस क्वेश्चन, इस तरीके से हमारा प्रैक्टिस सेट दोस्तों चला रहता है। तो आज उसी प्रैक्टिस सेट में फिर से क्वेश्चन लगाएंगे दोस्तों और देखेंगे आप सभी के कितने क्वेश्चन इसमें ठीक पाते हैं दोस्तों। और यदि दोस्तों आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा, WhatsApp ग्रुप और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। लिंक और पीडीएफ फाइल वहीं पर दोस्तों किसी भी भर्ती से जुड़ी जानकारी आप सभी को सबसे पहले वहां पर मिलती है। चलिए अब शुरू करते हैं दोस्तों क्वेश्चनों का सिलसिला। सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से बनता है, काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य दोस्तों किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सबसे पहले आपको दोस्तों पता होना चाहिए काजीरंगा अभ्यारण्य है कहाँ पर और कौन सा जानवर जीव जानवर के लिए वो प्रसिद्ध है, फेमस है। तो दोस्तों काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य दोस्तों देखिए शेर के लिए, बाघ के लिए, एक सींग वाले गंडे के लिए या फिर हिरण के लिए। तो दोस्तों काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य भी फेमस है वन सींग वाला गेंडा यानी वन हॉर्न राइनोसोर दोस्तों ये इसके लिए प्रसिद्ध है। अब बात करता हूँ जो काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य ये है कहाँ पर, कौन से राज्य में दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा अभी असम में ही ये काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य, काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य ये असम में है दोस्तों। और हाल ही में यहाँ पर जो ना एक छठा नेशनल पार्क बनाया गया है जिसकी स्थापना कुछ ही टाइम पहले हुई थी दोस्तों। तो छठवां नेशनल पार्क भी पूछ ले आपसे कहाँ खोला गया है, तो असम में। अगर सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क पूछ ले तो कौन से राज्य में आएंगे, एमपी मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा आएंगे। उसके बाद ध्यान रखिएगा यहाँ से यही दो तीन क्वेश्चन बनते हैं, काजीरंगा एक सींग वाले गंडे के लिए किस राज्य में, असम में। असम में हाल ही में छठा नेशनल पार्क खोला गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनता है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर दूसरे तीसरे एग्जाम में आपको देखने को मिलता है। भारत में सबसे पुरानी पर्वतमाला है या विश्व की सबसे पुरानी पर्वतमाला है दोस्तों, ये पुरानी है दोस्तों यहाँ पर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको बताना है, अरावली, कराकोरम, विंध्य, पश्चिमी घाट, इन ऑप्शंस में से। तो इन ऑप्शंस में से इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों अरावली। दोस्तों अरावली विश्व की सबसे प्राचीनतम जो पर्वतमाला है, चाहे आपसे भारत की पूछ ले, विश्व की पूछ ले, कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ ले, अरावली इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। और यदि नवीनतम आपसे पूछ ले दोस्तों, इसी के अपोजिट दूसरा क्वेश्चन नवीनतम पर्वत श्रृंखला आपसे पूछ ले तो आपका रहेगा भी हिमालय या फिर शिवालिक इस तरीके, इसमें हिमालय ही रहेगा दोस्तों, क्योंकि शिवालिक भी हिमालय का ही पार्ट है। तो हिमालय पर्वतमाला दोस्तों जो है ना वो नवीनतम पर्वतमाला आपकी रहेगी। उसके बाद देखिए अगर विंध्य विंध्याचल पर्वत जो है वो अरावली पर्वतों में ही हिस्सा है। पश्चिमी घाट पूछ ले तो भारत के पश्चिमी तरफ है, इसको अन्य नाम से सह्याद्री से भी जानते हैं। और कराकोरम जो है ना दोस्तों लद्दाख में है, लद्दाख की ऊंची चोटी इसको हम बोल सकते हैं, पर्वत श्रृंखला हिमालय की ही है। करा, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, इस तरीके से पर्वतमाला दोस्तों जो श्रृंखला में है, तो कराकोरम हिमालय का ही हिस्सा है।
अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? शिवाजी से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। तो शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? पूना में, रायगढ़ में, पुरंदर में या शिवनेर में? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको बताना है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन के हिसाब से राइट आंसर रहेगा दोस्तों शिवनेर। शिवनेर के दुर्ग में जो महाराष्ट्र में दोस्तों, वहाँ पर शिवाजी का जन्म हुआ था। शिवाजी के अगर मैं जन्म की बात करता हूँ दोस्तों, छः अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस को शिवाजी का जन्म हुआ था शिवनेर के दुर्ग में। अब रायगढ़ क्या था दोस्तों? तो शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी, यानी शिवाजी ने अपनी जो राजधानी बनाई थी वो रायगढ़ को बनाया था दोस्तों। तो यहाँ से अच्छे क्वेश्चन यही बनते हैं भी, शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? शिवनेर के दुर्ग में या शिवनेर के किले में? कब? छः अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस को शिवाजी ने रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था। और एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों, शिवाजी का दो बार राज्याभिषेक हुआ था, ये ध्यान रखिएगा, शिवाजी ने अपना राज्याभिषेक दो बार करवाया था, ये भी क्वेश्चन बनता है इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन है अभी आपका, ऋग्वेद में कुल कितने श्लोक हैं? तो दोस्तों ऋग्वेद में कुल कितने श्लोक हैं? एक हज़ार, एक हज़ार अट्ठाईस, एक हज़ार अट्ठावन, एक हज़ार पैंतीस। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में देखा गया है दोस्तों, तो आप इसे ध्यान से याद कीजिएगा। ऋग्वेद में कुल कितने श्लोक हैं? तो ऋग्वेद में श्लोकों की संख्या रहेगी दोस्तों एक हज़ार अट्ठाईस। इन्हें कई बार सूक्तियों के तरीके से ही पूछा जाता है कि भी कितनी सूक्तियाँ, तो एक एक हज़ार अट्ठाईस आपका ध्यान रखना भी श्लोक हैं ऋग्वेद के अंदर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं भाई, स्वराज पार्टी की स्थापना दोस्तों किसने की थी? सी आर दास, मोतीलाल नेहरू ने, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने या हकीम अफजल खान ने? जो स्वराज पार्टी है दोस्तों, इसकी स्थापना 1923 में की गई थी। जी हाँ दोस्तों, स्वराज पार्टी जो है इसकी स्थापना 1923 में की गई थी दोस्तों, जब भारत को यानी कि ये बोला गया था अपना राज, स्वराज मतलब अपना राज दोस्तों। तो स्वराज पार्टी 1923 में स्थापित की थी दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अभी सी आर दास यानी चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू। चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने दोस्तों स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है अभी तराइन की पहली लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो तराइन हरियाणा जीएस के हिसाब से भी और हरियाणा के एग्जाम्स के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब मैं यही कह रहा हूँ दोस्तों, जब चार शिफ्ट होंगी ना, उनमें से किसी ना किसी शिफ्ट में इन दोनों में से एक क्वेश्चन पक्का आएगा, तो रट लेना इन दोनों क्वेश्चन को, आप ध्यान से समझ लेना भी, पूरी इसके बारे में डिटेल बताऊंगा। तराइन सबसे पहले बात ध्यान रखना, तराइन, तरोड़ी या तरावड़ी दोस्तों सभी एक ही नाम है, ये आते हैं करनाल जिले में। तराइन की दो लड़ाइयाँ बहुत ही फेमस है दोस्तों, जो हुई थी मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान, दोनों ही लड़ाइयाँ दोस्तों। पहली हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ इक्यानवे में दोस्तों, माफ कीजिएगा। जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका रहेगा ग्यारह सौ इक्यानवे, इन दोनों चारों ऑप्शंस में से पहली तरोइन, तरावड़ी या तरोरी, इनकी पहली लड़ाई आपसे पूछ ले ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी, जीतता कौन दोस्तों? पृथ्वीराज चौहान। बस ये चार ही पॉइंट मेन इंपॉर्टेंट है, ऐसे जीत गया दोस्तों। ठीक अगले साल फिर भाई, ठीक अगले साल ग्यारह सौ बानवे में तराइन की दूसरी लड़ाई हुई, सेम यही व्यक्ति थे पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी। इस बार जीता कौन भाई? गोरी। बस ये चार पांच पॉइंट यहाँ से ध्यान रखना, इनमें से एक दो क्वेश्चन आपको सीटी एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। तराइन की पहली लड़ाई, दूसरी लड़ाई कब हुई, किस किस के बीच हुई, जीता कौन, हारा कौन, जीता कौन, तो ये आप पॉइंट ध्यान रखना भी तराइन की लड़ाई से।
अगले क्वेश्चन पर इसके बाद चलते हैं भाई। दिल्ली सल्तनत के किस राजा ने राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया? तो दोस्तों दिल्ली सल्तनत का ऐसा कौन सा राजा था जिसने दोस्तों जो है ना राजधानी दिल्ली से दौलताबाद ले गया था? इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक या फिर बलबन? इन क्वेश्चंस के राइट आंसर आपको करना है ऑप्शंस में से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक दोस्तों जो राजधानी को ना दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया था। इनमें से दोस्तों देखिए फिरोज शाह तुगलक को जो ना शहरों का जनक और नहरों का जनक माना जाता है, यानी बहुत सारे शहरों की स्थापना की थी इसने और नहरों का निर्माण करवाया था। बलबन की अगर बात करूं दोस्तों, बलबन अपनी युद्ध नीति के लिए, चाहे उसके तलवार की नीति हो, खून या रक्त की रक्त की नीति हो, तलवार या रक्त की नीति, इनके लिए फेमस था। और चालीसा का दमन इसने किया था दोस्तों, इल्तुतमिश ने जो चालीसा का गठन किया था। इसकी पुत्री रजिया बेगम जो एकमात्र दिल्ली सल्तनत की महिला शासिका थी, मुस्लिम शासिका थी दोस्तों। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन इनसे बनते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन अभी हवा की गति किससे मापी जाती है? ऑप्शंस आपके रहेंगे दोस्तों अनीमोमीटर, टैकोमीटर, बैरोमीटर या फिर भूकंपमान। देखिए दोस्तों भूकंपमान से हवा का कोई संबंध नहीं है। तो भूकंपमान क्या दोस्तों, जिसमें भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, इसे रिएक्टर स्केल भी पर भी मापते हैं और दोस्तों ग्राफ पर भी मापते हैं। तो ये रहेगा। टैकोमीटर रहेगा दोस्तों जिसमें वायुयान की गति और नौका की गति, जो नौकाएं होती हैं दोस्तों उनकी गति टैकोमीटर में मापी जाती है। मैक्स संख्या में भी हालांकि हम मापते हैं दोस्तों वायुयान की गति, लेकिन टैकोमीटर भी आपका रहेगा। और बैरोमीटर आप सभी को बताइए भी हवा दाब, वायु दाब जिसको हम बोलते हैं, एयर प्रेशर को वायु बैरोमीटर से मापते हैं। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन एक ही बचेगा, एनीमोमीटर। एनीमोमीटर से मापी जाती है दोस्तों हवा की गति, एयर स्पीड को हम मापते हैं एनीमोमीटर से। उसके बाद अगला क्वेश्चन है भाई, जो शाकाहारी हैं वह क्या कहलाते हैं? जो शाकाहारी हैं दोस्तों क्या कहलाते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता, माध्यमिक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता या फिर अपघटित करने वाले। तो इन क्वेश्चंस में से दोस्तों इकोनॉमिक का पार्ट है ये, जो शाकाहारी होते हैं दोस्तों, तो शाकाहारी कहलाते हैं भी प्राथमिक उपभोक्ता। उसके बाद जो प्राथमिक उपभोक्ता को खाते हैं दोस्तों वो होते हैं माध्यमिक उपभोक्ता, और माध्यमिक उपभोक्ता को जो खाते हैं वो होते हैं भी तृतीयक उपभोक्ता, यानी सीरीज से चलते हैं। और अपघटन तो दोस्तों आपसे जैसे खराब पदार्थों का अपघटन होता है तो वो अलग चीज़ हो जाती है भाई इसमें। तो शाकाहारी क्या होते हैं भाई, जो कहलाते हैं प्राथमिक उपभोक्ता। उसके बाद आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन अभी, इंडिया विंस फ्रीडम बुक किसने लिखी है? क्योंकि बुक्स बहुत ही फेमस होती हैं दोस्तों, जो एग्जाम में बार बार जो फेमस बुक होती है वो पूछ ली जाती है एग्जाम में। तो इस वीडियो का अंतिम question, most important question, India wins freedom book किसने लिखी थी? कमेंट करके बताइएगा। ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, जे बी कृपलानी, वल्लभ भाई पटेल या अब्दुल कलाम आजाद। इन ऑप्शंस में से आपको कमेंट करना है वीडियो के नीचे, जिसका भी कमेंट राइट होगा उसको थम्स अप कर दिया जाएगा दोस्तों। बहुत ही अच्छी ये वीडियो रही मेरे हिसाब से दोस्तों, आपको कैसी लगी कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलेंगे फिर नई प्रैक्टिस सेट में नई current affair क्लास में या किसी इन्फॉर्मेशन के साथ इसी यूट्यूब चैनल पर। तब तक धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।